बिहार से इस वक्त बड़ी खबर आ रही है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की पहली पाली में हुई परीक्षा रद्द हो गई है। पेपर लीक होने की वजह से बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने परीक्षा रद्द कर दिया है। तेईस दिसंबर को दो पाली में और चौबीस दिसंबर को एक पाली में परीक्षा हुई थी। तेईस दिसंबर को पहली पाली में हुई परीक्षा के प्रश्न पत्र के कुछ पेजेस व्हाट्सएप पर वायरल हो गए थे। इन वायरल पेपर की मिलान प्रश्नों से करने पर पता चला कि लीक हुए पेपर असली थे। इसे लेकर प्रतियोगी छात्र लगातार प्रदर्शन कर रहे थे। पेपर लीक केस में बिहार पुलिस ने कई लोगों को गिरफ्तार भी किया है। और दिल्ली एन सी आर के लोगों को एक बड़ी खबर बता देते हैं। बड़ी खबर यह आ रही है कि मदर डेयरी ने दूध के दाम दो रुपए प्रति लीटर बढ़ा दिए हैं। तो दिल्ली एन सी आर में दूध के दाम एक बार फिर से बढ़ गए हैं। महंगाई का झटका एक बार फिर से आम आदमी को लगा है। दिल्ली एन सी आर में दूध की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हुआ है। मदर डेयरी ने दूध के दाम दो रुपए प्रति लीटर बढ़ा दिए हैं। आपको बता दें कि full cream tone double tone दूध दो दो रुपए प्रति लीटर महंगे हो गए हैं। आम आदमी को इससे महंगाई का झटका आप कह सकते हैं, क्योंकि ये लगातार तीसरी दफा है जब जो दूध के दाम वो बढ़ाए गए। मदर डेयरी ने अपने दूध के प्रोडक्ट्स पर खासकर full cream tone double tone दूध पर दो दो रुपए प्रति लीटर का इजाफा कर दिया है। हालांकि काउ मिल्क के दाम में अभी बढ़ोतरी नहीं की गई है, कोई बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन बाकी जो प्रोडक्ट्स हैं उनके दाम बढ़ गए, चाहे वो फुल क्रीम की बात करें, टोन की बात करें और डबल टोन की बात करें, उनके कीमतों में दो रुपए प्रति लीटर का इजाफा किया गया है। खबर बिहार से आ रही है। बिहार के गया में बड़ा कोरोना विस्फोट हुआ है। गया के बोधगया में विदेश से आए ग्यारह लोग संक्रमित पाए गए हैं। चौबीस दिसंबर को ये सभी लोग भारत पहुंचे थे। इन ग्यारह लोगों में से चार लोगों की रिपोर्ट पहले ही पॉजिटिव आई थी। अब सात और यात्रियों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। बोधगया में ग्यारह विदेशी लोगों में कोरोना पॉजिटिव की रिपोर्ट ने सरकार की टेंशन बढ़ा दी है। बोधगया के जिस होटल में ये विदेशी यात्रा ठहरे हैं उस होटल को आइसोलेट कर दिया गया है। लेकिन बोधगया जैसे धार्मिक स्थल पर विदेशियों में कोरोना संक्रमण से खतरा और बढ़ गया है।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।